अलो बच्चों, लेट्स रीड दा क्वेशन, इंटीग्रेशन ओफ 3 x square dx, बच्चों हमें फाइंट करना है, इसमें से constant बाहर लेलें 3, तो इंटीग्रेशन फाइंट करना है x square dx, तो इसके लिए हम लोग रेफरेंस लेंगे पहले, पावर रूल की, जिसके according, इंटीग्रेश c है बच्चों, इंटीग्रेशन constant, तो यहां हम देख सकते है, x की पावर 2 है, it means n की value 2 है, तो यह जाएगा 3, then x to the power 2 plus 1, whole divided by 2 plus 1, then plus c, means integration constant, बच्चों, यह जाएगा 3, x to the power 3 divided by 3 plus c, it means final answer is x cube plus c, so correct option is option a, thank you.